हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मेरा नाम है उत्कर्ष और आज हम जा रहे हैं एक इतने अच्छे प्रोडक्ट की अनबॉक्सिंग करने, जो कि है intex का इन्फ्लेटेबल एल टाइप सोफा। तो जल्दी से हम स्टार्ट करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग और आने वाला है बहुत ही सुपर डुपर मजा। तो दोस्तों मैं आराम से बैठ जाता हूं पहले, और ये रहा हमारा एल टाइप intex का सोफा, जो कि मैं आपको दिखा देता हूं सीधा बॉक्स करके। कुछ इस टाइप की फिगर होने वाली है दोस्तों, आप देख सकते हो एल शेप का सोफा है ये। और इसके अंदर ये पहले आता है ब्राउन बॉक्स के अंदर दोस्तों, इसका आप देख सकते हो आइटम नंबर है six eight five seven five N P and इसका आप देख सकते हो डायमेंशंस यहाँ पे लिखी हुई हैं, जो कि हैं बॉक्स की डायमेंशन। तो बिना किसी देरी के दोस्तों इसको हम निकालते हैं बॉक्स से बाहर। मैंने नीचे से टेप हटा ली थी तो इसको मैं निकाल लेता हूँ। तो ये आता है पहले ब्राउन बॉक्स में, अंदर है इसके कलरफुल बॉक्स। तो ये मैंने निकाल लिया, तो इसको रखता हूं दोस्तों मैं साइड में। तो ये रहा हमारा एल टाइप सोफा। दोस्तों ये तो बहुत ही ऑसम प्रोडक्ट की अनबॉक्सिंग होने वाली। अब आप देख सकते हो दोस्तों ये आता है क्रीम कलर के अंदर और ये होता है ऐसे एल टाइप के अंदर। तो इधर हमारे को तीन बंदों की सेटिंग मिलने वाली है और इधर दो की। तो एक बार हम बैठ के जब हम इसको खोलेंगे और उसके बाद बैठेंगे तो हमें पता लगेगा कि कितने बंदों की, कितने पर्सन्स की सेटिंग हो सकती है। अगर आप डायमेंशन जानना चाहते हो दोस्तों तो ये रही 2.57 मीटर इंटू 2.03 मीटर इंटू 76 सेंटीमीटर। 76 सेंटीमीटर यानी कि दोस्तों ये अप्रॉक्सीमेटली जो हो गया, ये इसकी टोटल हाइट हो गई। और अगर मैं आपको इंचेस में बताऊं तो दोस्तों 101 इंचेस इंटू 80 इंचेस इंटू 30 इंचेस आपका ये बैठने वाला है। तो बिना किसी देरी के दोस्तों अब हम इसको बॉक्स पे और कहाँ कहाँ क्या क्या चीज़ें डिस्क्राइब है वो बता देता हूँ। यहाँ ऊपर इसका इस टाइप का सोफे का डिज़ाइन बताया हुआ है और यहाँ पे आप देख सकते हो थ्री कुशंस सेटिंग है, यहाँ पे तीन कुशंस जो कि डिवाइड हो रहे हैं। बैक सपोर्ट मिलने वाला है, हैंडल सपोर्ट दो साइड में मिलने वाला है हमको। और सेम वही डिज़ाइन यहाँ पीछे भी मिलता है हमारे को देखने को। और नीचे की तरफ इसकी कुछ टर्म्स एंड कंडीशन और नोटिफिकेशंस जो होती हैं वो लिखी हुई हैं। और यहाँ पे भी इसका यूसेज लिखा हुआ है अलग अलग लैंग्वेजेस के अंदर। तो बिना किसी देरी के दोस्तों इसको खोल लेते हैं। अगर खोलना है आपको तो किसी भी शार्प ऑब्जेक्ट का यूज मत कीजिएगा, सिर्फ अपने नेल का इस्तेमाल कीजिएगा। तो दोस्तों मैंने हटा ली है इसकी टेप, अब मैं निकाल लेता हूँ प्रोडक्ट को बाहर। तो सबसे पहले मैं खोल लेता हूँ बॉक्स। बॉक्स में आप देख सकते हो कुछ मिलता है कुछ देखने को ऐसा। तो ये जो सोफा है ये एक पॉली बैग में पैक है, तो हमें इसको निकालने के लिए इसको उल्टा करना पड़ेगा। ओ my God, ये तो बहुत भारी है। और हमारे को इस बॉक्स में कुछ भी नहीं मिलता। अब मैं इस बॉक्स को भी रख देता हूं साइड में।
तो दोस्तों आने वाला है बहुत ही ज़्यादा मज़ा। तो ये रहा हमारा सोफ़ा दोस्तों, ये पूरा एक पैक्ड है एंड इसके अंदर जहाँ तक है दोस्तों, अभी और आपने बेड्स की अनबॉक्सिंग देखी होगी, उसमें इंटरनल पंप मिलता था, इसमें इंटरनल पंप नहीं मिलता। तो इसके लिए हमारे को एक एक्सटर्नल पंप, इलेक्ट्रिक पंप की ज़रूरत पड़ेगी इसको इन्फ्लेट करने के लिए। तो दोस्तों इसको मैं खोल लेता हूँ, बाहर निकाल लेता हूँ। और अगर मैं आपको थोड़ा सा कुछ याद दिलाऊं, अगर आपने मेरे चैनल को नहीं किया है सब्सक्राइब, तो जब तक मैं इसको बाहर निकाल रहा हूँ आप जाइए सब्सक्राइब करके आइए चैनल को, मज़ा तो आ ही रहा होगा आपको, है ना। तो ये निकाल लिया मैंने बाहर, पॉलीथीन को भी रखते हैं साइड में दोस्तों, थोड़ी दूर फेंकता हूँ, रुको, फेंक दिया। तो दोस्तों ये रहा हमारा ये sofa cum bed, sofa cum bed नहीं दोस्तों, सिर्फ सोफा। तो ये रहा एक इंस्ट्रक्शन मैनुअल, इसके साथ आता है ये रिपेयर पैच और इसमें बताया हुआ है कैसे कैसे आपको इन्फ्लेट करना है। तो ये भी हम जानते हैं, इसको भी रखते हैं हम साइड में और इसको हम लेते हैं खोल। तो ये कुछ इस तरीके से होने वाला है। इसके अंदर ये शायद कुशन्स हैं दोस्तों जो इसमें सेपरेटली आते हैं। हाँ, ये कुशन्स हैं, एक जो लंबे वाला कुशन्स है, एक ये लंबे वाला कुशन है दोस्तों, एक जो छोटे वाला कुशन है ये रहा जो बीचों बीच लगेगा, और ये भी एक कुशन है जो कहीं ना कहीं लगेगा। तो दोस्तों मैंने लगा लिया है इलेक्ट्रिक पंप, मज़ा आने वाला है अब तो। अब मैं जल्दी से इनको कर लेता हूँ इन्फ्लेट, सबसे पहले कुशन्स को। दोस्तों पहला क्वेश्चन कर लिया मैंने इन्फ्लेट, आप देख सकते हो। अभी इसको मैं रखता हूँ यहाँ पे साइड में और, और भी जो क्वेश्चंस हैं उनको इन्फ्लेट करता हूँ जल्दी से। तो सेकंड क्वेश्चन भी हमारा हो गया है इन्फ्लेट। ये बहुत ही अच्छी क्वालिटी है दोस्तों, ऑसम क्वालिटी है, क्योंकि नीचे ये है विनाइल और ऊपर है इसके अंदर ये देख सकते हो आप वेलवेट जो इस, जो इससे कवर्ड है, जो इस पे कवर्ड है ऊपर। तो ये भी हो गया सेकंड क्वेश्चन। अब थर्ड क्वेश्चन को इन्फ्लेट करते हैं हम। तो दोस्तों हो गए हैं हमारे तीनों क्वेश्चन इन्फ्लेट। अब मैं जल्दी से इसको सील लगा देता हूँ, जो इसका सील है नोजल, और उसको कर देता हूँ अंदर। ये रहे दोस्तों पीछे इसके नोजल जो कि आ जाते हैं आपके वैसे टाइप के नोजल। अगर आप यहाँ से इन्फ्लेट करोगे ना तो हवा अंदर जाएगी, बाहर नहीं आएगी। लेकिन जल्दी अगर आपको भरनी है हवा तो शुरू में आप इससे भर सकते हो, ये हटा के इसका जो ये वाला वॉल्व है। फिर जब थोड़ा सा इन्फ्लेट हो जाए, मीन्स थोड़ा सा लगे कि थोड़ा सा और टाइट करना है, फिर आप इसको लगा के फिर यहाँ से हवा भर सकते हो। तो अब हम क्या करते हैं, इसको लेते हैं, इसको लगाते हैं और ऑन कर देते हैं।
तो दोस्तों ये जो हमने इन्फ्लेट कराया, अभी शेप देख के ये पता लगा है कि ये इसकी लोअर साइड है, मतलब कि ये इसका नीचे वाला बेस है। तो हम क्या करते हैं, इसको करते हैं रिवर्स, फिर इस वाले बेस को इन्फ्लेट करते हैं। अब आती है दोस्तों बारी इसके टॉप वाले पोर्शन में हवा भरने की। तो ये भी हो गया है दोस्तों। अब हमारे को करना है इसके हैंडल्स को इन्फ्लेट। तो हैंडल के लिए नोजल अलग से दी हुई है, तो वो भी हम जल्दी से इन्फ्लेट कर देते हैं। तो एक हैंडल हो चुका है दोस्तों इन्फ्लेट। अब मैं इसकी जो नोजल है उसको अंदर कर देता हूँ जिससे हवा ना निकले। तो अब हमारी बारी है दूसरे नोजल को इन्फ्लेट करने की, जो कि है वहां पे। तो दोस्तों आप देख रहे हो कितना बड़ा ये सोफा निकला है, मीन जगह भी कम पड़ गई है हमारे पास। तो अब हम जा रहे हैं इस पर अब कुशन लगाने, तो जल्दी से मैं कुशन लगा देता हूँ। तो ये रहे कुशन जो मैंने पहले इन्फ्लेट करे थे। तो ये रहा बड़े साइज़ का, वो यहाँ लगा दिया। जो ट्रायंगुलर था वो हमने यहाँ पे लगा दिया अब इसको सही से। तो दोस्तों ये जो हमारे को सारे कुशन्स लगाने हैं, ये ऐसे लगाने कि सबकी लाइन मिल जाए, तो वो इसका प्रॉपर तरीका है इंस्टॉल करने का। अब आप देख सकते हो दोस्तों कितना मज़ेदार प्रोडक्ट है, नहीं है, एकदम हाइट भी वही हो गई जो सोफे वाली होनी चाहिए। और अब मैं बैठ के देखता हूँ कि कैसे फील देने वाला है। तो दोस्तों ओह अच्छा है, मीन्स मेरे को ऐसा नहीं लग रहा कि मैं किसी हवा वाली चीज़ पे बैठा हूँ दोस्तों, ऑनेस्टली बताऊँ। और ये मेरे को लग रहा है जैसे लाउंज, अगर आपने देखे हो दोस्तों तो लाउंज होते हैं ना, तो वो वाला कंफर्ट ये मेरे को दे रहा है। इवन बैक पे भी, और इवन जब मैं बैठा हुआ हूँ और हाथ भी इस पे लग रहा हूँ ना, रख रहा हूँ, तो ऐसा लग रहा है कि यार ये तो बहुत ही ज़्यादा कुशनी एंड सॉफ्ट है, जस्ट because इसके ऊपर ये जो वेलवेट कपड़ा चढ़ा हुआ है इसकी वजह से। और अगर मैं दोस्तों आपको बताऊं, वेलवेट हमारा यहाँ पे भी चढ़ा हुआ है, इन गद्दियों पे भी वेलवेट चढ़ा हुआ है, लेकिन जो ये नीचे वाला पोर्शन है दोस्तों इस पे वेलवेट नहीं है, ये विनाइल है। एंड यहाँ वाला जो पूरा पोर्शन है इस पे भी वेलवेट चढ़ा हुआ है। एंड अगर दोस्तों बाहर की बात करूं पीछे की, तो पीछे सिर्फ यहाँ तक वेलवेट है, इसके पीछे वेलवेट नहीं है। सिर्फ हमारे को जहाँ पे बैठने का एरिया होता है वहाँ पे पूरा वेलवेट मिलने वाला है, और जहाँ पे हमारे हाथ लगते हैं वहाँ पे हमारे को मिलने वाला है वेलवेट कपड़ा इस पे चढ़ा हुआ। तो आप देख सकते हो एक पर्सन मैं यहाँ पे बैठा हूँ तो एक पर्सन के लिए हो गया, दूसरा मैं इतनी दूरी पे बैठूंगा तो दो पर्सन के लिए हो गया। तो यहाँ पे आप किसी और को भी बिठा सकते हो, तो ये तीन के लिए हो गया।
और यहाँ पे आ गया चार। तो ये टोटल दोस्तों फोर सीटर सोफा है जो कि आता है हमारा एल शेप के अंदर। और अगर आप इस पे रेस्ट भी करना चाहते हो तो आप इस पे रेस्ट भी कर सकते हो। मैं निकाल लेता हूँ अपना माइक, वायरलेस माइक, देखो बताया था ना आपके प्यार से हमने लिया है। तो अब हम क्या करेंगे दोस्तों, अब हम इस पे यूं ऐसे लेट भी सकते हैं। आ हा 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 हा, ये तो यार बहुत आरामदायक है। <laughs> मैं इस पे दोस्तों पूरा लेट भी गया हूँ। मेरी छः फुट दो इंच हाइट है, आप देख सकते हो मेरा सर आ रहा है इस पे और मेरे पैर जा रहे हैं वो ट्रायंगुलर पोर्शन तक। तो अगर आप जैसे कि दो पर्सन हो जो एक अपार्टमेंट में रहते हो तो ये दोनों आप इस पे आराम से सो भी सकते हो। मेरे पैर आ रहे हैं यहाँ पे, अगर कोई दूसरा पर्सन यहाँ पे लेटना चाहता है तो वो यहाँ पे भी लेट सकता है। अगर छः फुट दो इंच हाइट होगी तो उसको पैरों में प्रॉब्लम होगी क्योंकि सामने वाले के भी पैर आ रहे होंगे, लेकिन अगर फाइव फीट के करीब अगर हाइट होगी दूसरे पर्सन की तो इजीली यहाँ पे लेट भी सकता है, आप देख सकते हो, या नैप ले सकता है, या एक पर्सन यहाँ लेट सकता है, दो पर्सन यहाँ पे बैठ सकते हैं।
एंड दोस्तों आप।
आपको एक ऐसी इंटरेस्टिंग बात बताऊं जो कि इसकी कैपेसिटी है ना दोस्तों, कितना वेट ये झेल सकता है, ये क्वेश्चन आपके दिमाग में आ रहा होगा। तो ये कैपेसिटी दोस्तों झेल सकता है 400 केजीज की, और इसमें 20% एक्स्ट्रा ही झेल सकता है, लेकिन कंपनी 20% कम ही क्लेम करती है। तो ये 400 केजीज आराम से ले सकता है। अगर इस पे 100-100 किलो के मीन्स 4 पर्सन भी आके इस पे बैठ गए तो ये प्रोडक्ट कहीं नहीं जाने वाला, ये कंपनी क्लेम करती है। तो दोस्तों ये तो मेरे हिसाब से बहुत ही औसम प्रोडक्ट है। आपके अपार्टमेंट या घर को ये बहुत ही अच्छा न्यू लुक देगा, क्योंकि जो इसका डिज़ाइन है दोस्तों वो इसका मेन फैक्टर है जो कि कंपैरेटिव रहता है आपका मॉडर्न फर्नीचर से। तो ये उसका डिज़ाइन 100 आउट ऑफ 100 इसको मिलते हैं। एंड सेकंड चीज़ दोस्तों, जैसे कि आप जानते हो दिवाली आ रही है, and if you are looking for sofa जो कि आपके घर को और भी ज़्यादा मीन्स एक तरीके से ब्राइटन अप करे, तो you can go for this sofa, क्योंकि इस दिवाली आपके गेस्ट भी आएंगे, सब आएंगे, so show them something means unique. तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो please hit the like button, subscribe our channel and please share our videos. And दोस्तों इस चैनल पे आने वाली हैं कमिंग डेज में बहुत ही awesome videos, so please stay tuned. And इसका अगर आप परचेज करना चाहते हो इस प्रोडक्ट को तो इसका लिंक दिया हुआ है नीचे डिस्क्रिप्शन में, आप वहां से डायरेक्टली परचेज कर सकते हो at a best price. Thank you so much दोस्तों, have a nice day, bye bye.